Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम करेंगे जो हमारा चैप्टर नंबर 13 है सर्कल, उसके वर्कशीट नंबर 1 का क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे। हाँ जी, देखिए क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। इन दिस सर्कल, आपको ये जो सर्कल दिया हुआ है, ठीक है, आपकी बुक में ही आपको बना के दिया हुआ है, मैंने अलग से उसमें कुछ नहीं किया। आपको इसमें से देखकर आपको बताना है इन दिस सर्कल, आपको बताना है M N and X Y are. आपको बताना है कि एम एन और एक्स वाई ये क्या है यहाँ पर, ठीक है। अब आप देखो एम एन और एक्स वाई, मैं आपको बताती हूँ, मैंने आपको बताया था आपको आपकी कोड क्या होती है, सर्कल के ऊपर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक का लाइन सेगमेंट होता है, बस एक ऐसा लाइन सेगमेंट जिसके एंड पॉइंट कहाँ पर हो, सर्कल के ऊपर हो। अब आप ये बताओ ये जो एम एन है इसके भी तो एंड पॉइंट, देखो एम पॉइंट भी सर्कल के ऊपर है और एन पॉइंट भी, ठीक है। और क्या ये सेंटर में से पास होता है? नहीं, सेंटर तो यहाँ पर है, ठीक है। सेंटर में से पास ना हो तो हम उसको क्या कहते हैं, कोर्ड, ठीक है। अगर वो सेंटर में से पास ना हो तो हम उनको क्या बोलेंगे, कोर्ड, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे कि ये क्या है हमारी कोर्ड्स, दो हैं तो कोर्ड्स लिखा जाएगा, अगर एक होती तो कोर्ड लिखते, ठीक है। नेक्स्ट है X N and M Y R. अब आपको यहाँ बताना है कि ये जो एक्स से लेकर एन तक और एम से लेकर वाई तक ये क्या है। अब मैं आपको बता देती हूँ, देखो यहाँ पर मैंने आपको बताया था हमारा डायमीटर क्या होता है, एक ऐसा लाइन सेगमेंट होता है whose end points lie on the centre, जिसके एंड पॉइंट तो आपके सेंटर पर लाई करें, एंड उसके साथ एक ये कंडीशन थी कि वो आपका लाइन सेगमेंट कहाँ से पास होना चाहिए, सेंटर में से पास होना चाहिए, ठीक है। अब अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपने देखा होगा कि एम, जब आप इस रास्ते पर जाते हो एम एन, ठीक है, आप नहीं ये सॉरी एक्स एन, एक्स एन, तो ये आप देखोगे कि इसके एंड पॉइंट सर्कल के ऊपर है, लेकिन ये जो लाइन सेगमेंट है वो कहाँ से पास हो रहा है, सेंटर में से, ठीक है। और ऐसे इस तरीके से एम वाई, एम और वाई, इसके भी एंड पॉइंट तो सर्कल के ऊपर है, लेकिन वो कहाँ से पास हो रहा है, सेंटर में से। तो इसको हम क्या कहेंगे, जो सेंटर में से पास हो उसको हम क्या कहते हैं, डायमीटर भी बोलते हैं उसको, ठीक है। आप इसको लिखो डायमीटर्स, इसको आप डायमीटर्स भी लिख सकते हो, और उसके साथ आप इसको क्या कह सकते हो, देखो एक चीज इसको और बोलेंगे, इसको कोर्ड भी बोलेंगे। क्यों? क्योंकि कोर्ड में सिर्फ इतना होता है, मैं यहाँ पर लिख भी देती हूँ, कोर्ड में सिर्फ ऐसा होता है, यहाँ पर देखो कोर्ड क्या होता है, a line segment, a line segment whose end points lies on circle, ठीक है। सिर्फ ये एक ऐसा लाइन सेगमेंट होता है जिसके एंड पॉइंट कहाँ पर आने चाहिए, सर्कल के ऊपर। तो आपका जो डायमीटर होता है उसके एंड पॉइंट भी तो आपके सर्कल के ऊपर ही होते हैं, ठीक है। मान लो कि आपको यहाँ दिया ही नहीं हुआ, आपको नहीं पता है सेंटर है या नहीं है, लेकिन आप देखोगे जो पी क्यू है इसके भी तो एंड पॉइंट आपके सर्कल के ऊपर आ रहे हैं, ठीक है। चाहे वो सेंटर में से पास हो रहा है तो भी क्या दिक्कत है, उसको हम कॉर्ड भी बोलेंगे। मीन्स आप हर एक डायमीटर को कॉर्ड भी बोल सकते हो, ठीक है। Every diameter is a chord, ठीक है, but every chord is not a diameter, ठीक है। आपका ये जो डायमीटर है, आप डायमीटर को कॉर्ड भी बोल सकते हो, तो हम यहाँ पर लिखेंगे कॉर्ड्स, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास सी है, O X and O M R. अब आप यहाँ से देखो ओ से एक्स पर आए हैं और ओ से एम पर, मीन्स आपने क्या किया है, यहाँ देखो जब भी आप सर्कल के जो सेंटर होता है उसको कहीं पर सर्कल के ऊपर मिलाते हो, सेंटर को जब भी सर्कल के ऊपर मिलाते हो तो हम उनको क्या कहते हैं, रेडियस बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपकी क्या होगी, ओ एक्स भी एक रेडियस है और ओ एम भी एक रेडियस है। लेकिन यहाँ पर क्या है, अगर सिर्फ ओ एक्स पूछा जाता तो मैं यहाँ लिखती रेडियस। अब यहाँ दो पूछे गए हैं, अब दो को हम रेडियस का प्लूरल क्या होता है, रेडियाई, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने आपको क्वेश्चन नंबर फाइव करवा दिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much. इस चैप्टर की जितनी भी वीडियोस हैं उन सब की प्लेलिस्ट का लिंक और जो मेरी PDF होती हैं, ठीक है, टेलीग्राम चैनल का वाली PDF का भी मैं लिंक आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दूंगी। और एक जो मैं गूगल ड्राइव पे जो सेव कर रही हूँ, जो डायरेक्ट ओपन हो जाए और डाउनलोड हो जाए, उनका लिंक भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगी, ठीक है। Thank you so much.